मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव में अब करीब आठ महीने का समय बचा है। ऐसे में सियासी पार्टियों ने अभी से अपनी अपनी बिसात बिछाना शुरू कर दी है। सत्ता बचाने के लिए जहाँ बीजेपी अपनी सरकार की योजनाओं का दम भर रही है तो वहीं कांग्रेस ने भी सत्ता में वापसी के लिए पूरी ताकत झोंकना शुरू कर दिया है। इस बीच राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह सक्रिय नजर आ रहे हैं। 2018 में नर्मदा यात्रा के दम पर कांग्रेस को प्रदेश में सत्ता वापस दिलाने वाले प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और वरिष्ठ कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह फिर से सक्रिय हो गए हैं। वे पिछले कई दिनों से मध्य प्रदेश के गांव-गांव का दौरा कर रहे हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस कार्यकर्ताओं को ऊर्जा देने के लिए दिग्विजय सिंह योजना बनाकर आगे बढ़ रहे हैं। वहीं दिग्विजय सिंह का अगला कदम बुंदेलखंड को साधने का होगा। वे इस इलाके में पाँच दिन के दौरे पर निकलने वाले हैं। बता दें कि बीजेपी का गढ़ माने जाने वाले बुंदेलखंड में कांग्रेस ने कब्जा करने की रणनीति बनाई है। वे बुंदेलखंड में डेरा डाल रहे हैं। इसकी शुरुआत विदिशा से होगी, जहां वे पार्टी पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करेंगे। पंगत में संगत की तर्ज पर फिर रणनीति बनाई गई है। अपने पाँच दिन के बुंदेलखंड के दौरे पर जा रहे दिग्विजय सिंह तीन जिले की दस विधानसभा सीटों का दौरा करेंगे। इस दौरान वे मंडल सेक्टर पदाधिकारियों के साथ बैठक भी करेंगे। इस बैठक में वे मंडल सेक्टर की आगामी तीन महीनों की रणनीति तैयार करेंगे। इतना ही नहीं, कांग्रेस को मजबूत करने के लिए पार्टी से नाराज चल रहे कार्यकर्ताओं से भी दिग्विजय सिंह मुलाकात करेंगे।